ताशी देलैक, नमस्कार फ्रेंड्स, मैं सुशान स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे मैंट पार्ट एक्स्क्लूजिव व्लॉग के दूसरे एपिसोड में जहां हम परमपावन श्री देलाई लामा जी का प्राकटि महोटसव मराने पहुचे हुए हैं हमारे तिबबती भाईयों और बहनों के बीच फ्रेंड्स, यह एपिसोड पहले वाले एपिसोड से काफी अलग होने वाला है क्योंकि इस एपिसोड में हम देखेंगे इनकी क्या तयारियां चल रही हैं आज के इवेंट के लिए इनके लोकल क्यूजिन को भी हम ट्राइ करेंगे और उसका रिव्यू करेंगे और इनकी कल्चुरल अक्टिविटीज के साथ में इनके ट्रेडिशन्स और उनके संचिप्त इतिहास को भी जानेंगे तो चलिए चलते हैं और देखते हैं किया तयारिया चल रही है तिस शॉप और वाट अच्छा ओके यहां पर लंच प्रिपेर हो रहा है आज आने वाले गेस्स के लिए और यहां मैम ने हमें ये कुछ खाने के लिए दिया हुआ है मैम क्या है ये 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 मैम ने भी हमें खबसे ओफर किया हुआ है यह एक्चुली खाजा का भाई बहन टाइप का कुछ है हमारे यहां पर जो खाजा बनता है ऐसा ही होगा दोहरी टेस्ट यह तेस्ट यह प्रेंड्स यहां पर यह देखिए रिफ्रेश्मेंट के लिए कुछ चीजें रखी हुई है और उनका प्राइस भी लिखा हुआ है हो दो कुछ चीजें हम यहां पर ट्राइ करेंगे आज पर ऐसी चीजें ट्राइ करेंगे जो यहां की एक्स्लूजीव हो फ्रेंड्स अभी मैंने खाजा सॉट अप कुछ ट्राइप किया वह मैंने आपको शो किया था वह लिटरली बहुत ही अल्टिमेट था कुछ अलग सा वह रहा रहा था में भी शायद काइंड ओफ ओईल ये यूज करते होंगे उसका होगा मुझे ऐसा लग रहा है बट स्टिल मैं पूछता हूं से कि इसकी प्रप्रेशन कैसी होती है लिटरली बहुत ही माइल सा स्वीट था स्वीटनेस बहुत माइल डवल पर और बहुत अच् वगरा भी यहां पर सामने चल रहा है तो चल के देखते हैं कि क्या चीज़ें वहां पर यह कैसे खिलते हैं इसको स्रिफ उपन प्लास है सो रुपन प्लास है ऑपन प्लास है सो रुपे में दो बिया और जो पीता उसके लिए उसके लिए पैसा तो फ्रेंड्स हम लोग यहां पर एक मज़दार गीम चल रहा है वो ट्राइब करने वाला है मैं अपने फिरेट नंबर पर लगाने वाला हूँ नंबर चूस हो गया है यह खाली देगे अच्छा एट में एट में मेरा लगा दो बूग है और नबर दो नंब सिक्स फ्रेंड्स जैसे हमारे यहां पर खुली है दिवाली में बहुत थी एंजॉइमेंट की पर्पस से गैंब्लिंग सॉर्ट फुछ गेम खिला जाता है वै गाइस अभी हम लोग यह अरा रूट का एक ड्रेश है दिस कॉल्ड लाफिंग वाइट वन प्रेट थर्टी रूपीस का है यह हम लोग ले रहे हैं अच्छा ओके यलो डिफ्रेंस क्या है टेस्ट एंटेस्ट ओके तो यलो वाला किस चीज़ से बनता है यह अरा रूट अर यलो वाला भी आगया गाईस तो मिक्सर के तो उद्देद होगे क्या अरा रूट यानि एरो रूट नाम के पेड़ के जड़ से निकला हुआ उसका स्टार्च जिसका उपयोग खादी प्रदार्थ के रूप में किया जाता है यह काफी हेल्दी होता है लेकिन अरा रूट क आजकल की जो फासफूड हैं उनको गाढ़ा करने और उनको शाइनी टेक्च्चर देने के लिए किया जाता है इसका उपयोग चाइनीज डिशेज में काफी होता है यह बेसिकली टेस्ट लेस होता है फ्रेंड सभी मुझे फाइंड आट करना पड़ेगा कि यहां यहां फेंट वाला जो देश है वह लाफिंग वाइट और लाफिंग येलो सवख आता है वाय, हम लोग ट्राइब यहां चुका है वो वी ट्राइब ली नहीं वह स्वीट लगती है बट यह स्वीट नहीं है यह सॉल्टी है किस में दलती है दोनों में ओके डिफ्रेंट टाइपस फूड करना यह मेरा एक्चली अभी सबसे होट पैशन बना हुआ है मुझे बहुत मज़ा आता है ने डिशेश को ट्राइब करने में मैं यह सुचा था कि पता नहीं यहां पे लोकल दिशेश मिलेंगे या नहीं बट इस इविट में आ की आपर देख रहे हैं कि लोकल डिशेश हैं अभीलेबल और हम लग उदमें से कुछ ट्राइकरने वाले है जो चलिये देखते हैं कासा है यह बट रहा है इस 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 इदेख सकते हैं इसकी प्रिपरेशन अरार उट किया है इस पर यह रैड चिली का चट्टी डला हुआ है उपर से लसुन ता जोल यह काफे दिपर्ट्रेंट है इस बने वाला आप अजय करने के लिए इंग्रेडियंट्स होते हैं वो चीजों का यूज किया जाते हैं आफी नीट करता होगा यह बडी को टेस्ट आपको डिवलोप करना होगा जट्नी के साहत तो अच्छा लग रहा है आटी काफे एकड़ फीका फीका सा तेस्ट होगा जो यूज्वली तो नॉर्फ टिपिकल फुल अगा है इस्पाइस और बहुत है ज्यादा यूज किया जाता है चट्नी के साथ तो मज़ा रही है यह क्या है जो लिक्विड आपको कोक जैसा नजर आ रहा है वो एक्ट्नी कोक नहीं है वो है तो यह पानी पानी मिलाना पर अच्छा ज्यादा एक्टीज है यह विनेकर है ना यह बहुत है तो यह यह ळाट विक्स एक जला हुआ है पर एक चपक्छ की करने यह यह लापिं की अधर करया प्रिफिशन काफी इंटरेस्टिन लगा आख रहा आएगे। और में जैसके वन लूद सेकी है? रयूर। जूपलता जूपलता है जूपलता जूपा जूपलता है दया भुपलते हैं झाय विद गलता जैसा बीचत maturity लना संथ है जिए ओक घूपलतā . कर दो कर दो कर दो फ्रेंड्स यलो लाफिंग हमारा आ चुका है और चली देखते हैं कैसा है प्लास्टिक तरा गया मेरे विए फोक देना है को गलती से मैंने फोक को काट लिया था इसका टेस्ट तो आसम लग रहा मुझा हुआ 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 है अजुआ है मैं रिटररी एक्सपेकन नहीं कराना आघज बहुत इल्टी मेंट है यह लोग ने दोबारा ओडर किया क्योंकि वह न बहुत मज़ा आया था क्योंकि नई डिशेस को आप ट्राई करो तो बहुत ही जगोंप ऐसा हुता है कि होगां का वह डिविलप करना होता है तो मैं में एक बार में इसका टेस्ट बहुत ज्यादा अच्छा ना लगे और टेस्ट डिविलप करना पड़े बट नहीं ये पहली बार में इतना अल्टिमेट लगा कि हम लोगों ने सेकंड और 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 किया और यह हम बहुत एंजॉय करने हैं अपर से सॉब अंदर से स्पाइसी और क्रिस्पी अमेजिंग अबस्पाइसी है उसका नाम लाफिंग है लेकिन उसको का के हसी नहीं आती खा के मज़ा आता है हाँ प्रेंट सब लोगों नहीं यहां पे डोनट भी लिया हुए और चल यह देखते ही यह कैसा है बहुत ही अब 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 अन्दर जाके कम्योंटी हाल में जो इवेंट चल रहा है वहां से आपको जाइं करते हैं भी आपको यह बहुत ही टेस्टी बहुत डिश्य इस है पेता हो गया क्कूल्टिवेशन ओफ सेक्युलर एथिक्स और यूनिवर्सल वैल्यूस प्रमोशन ओफ हार्म अमंग रिलेजियस ट्रडिशन प्रिजर्वेशन ऑफ टिबेट्स लेंग्वेज कुल्चर रिवाइटलेज़ेशन ऑफ एंट सियंट इंडियन नॉलेज प्रेंट्स ये दलाई लामा जी उनके जो भी फोर कमिट्मेंट्स हैं वो यहां पर प्रिंट हुए हैं हमने यह चीज और अप्स डाउंस देखने के बाद भी इन चीज़ों को कंटीनियूसली प्रैक्टिस कर रहे हैं और पूरी दुनिया को यह संदेश देना चाहते हैं फ्रेंट्स एक और स्पेशल चीज़ यह हमारे यहां पर भी बनता है यह हम लोग नहीं चना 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 चटपटी फ्रेंट्स टिबेटन्स जो होते हैं वो वक्त के बहुत ही ज़्यादा पाबंद होते हैं अभी सभी इंतिजार कर रहे हैं चीफ गेस्ट के आने का बिंग ब्यूरोक्रेट उनके पास भी शायद काफी हेक्टिक स्केडियूल होगा तो वो भी थोड़े से लेट चल रहे है आज के शेडूल के हिजाब से तो एनिवेज इनके जब तक चीफ गेस्ट नहीं आ जाते तब तक यहाँ पे कुछ-कुछ एक्टिविटीज चोटी-मोटी एक्टिविटीज चल रही है एक छोटा सा कॉम्पेटिशन सौट अप चल रहा है इनमें जित्ते भी कंटेस्टें हैं उनको इनके ट्रेडिशनल ओट्फीट एस सुने अस पॉसिबल पहनना है उसके बाद यहाँ पर बैठना है और उसके बाद इनके जो डिश इनका मेन फूड होता है उसको तुरन प्रिपेर करके खाना है साथ यहाँ पे इनके लोकल गेस्ट भी आये हुए हैं खाता वाइट कलर का ही होता है खाता ओफर करने के अलग-अलग मैने होते हैं उसकी अलग-अलग इंपोर्टेंस होती है जब तिबबत में सिल्क नहीं हुआ करता था उस समय जानवरों के चमड़े का इस्तमाल होता था खाता के जगए अगर हम तिबबत के बोन इतिहास का रिफर गया यानि सिल्क का खाता बना स्टार्ट हो गया को पर उस प्रटिक माना जाता है इसलिए मुहत्तृफूर्ट अफ्सरों और पवित्र जगों में इसे पहना या ऑफर किया जाता है जब किसी महमान के आने पर इसे आफर किया जाता है इसका मतलब होता है कि आप साधर आमंत्रित है यह सिंबॉलाइज करता है खाता, मंगुलिया, चीन, नेपाल, भुटान जैसे जहां पे भी बुधिस्ट इंफ्लुएंशियल जो आबादी है वहाँ वहाँ पे यूज किया जाता है अगर हम तिब्टन खाता की बात करें तो यह यूजवली यह प्राया यह सफिद रंका होता है जो तिब्बतियों के साफ पवित्र एवं पावन रिदय को दर्शाता है मास्क पहन के यह परफॉर्म किया जाने वाला यह आर्ट डान्स फॉर्म लामो क्याने की टिबेटन ओपरा का एक पार्ट है स्पेशली जब भी मैट के उस आइकॉनिक सॉंग ये इश्ख हाय के बाद शायद ये यूनिवर्सली हर कोई जानने लग गए इसके बारे में लेकिन डिटेल बहुत ज़ादा नहीं पता है लोगों को हमारे अगले एपिसोड में कल होने वाले यानि नेक्स डे होने वाले ओपरा को कवर किया जाएगा जिसमें हम ओपरा के बारे में डिटेल में जानकरी लेकर आएंगे जाता है चूँटन कुमार जी आएगे डिटेनीयोज लेटेले जीएपर ऊंवेशाँ में छीचिच उप surprise May I request our Honorable Chief Guest Sri Kundalapumarji to do the honor of lighting the borderland and cutting the birthday cake Sir please धुचौकर दंखला सुड़ दंखी लिए बजैसान हार रहता है टरह odcinku प्रत्रिशन आफ तरह भी करें जरुन। जिसमें आई हूए गेस को खाता आफ़र करके उन्हें ट्रेडिशनल वे पे वेलकम किया जाता है खाता आफ़र किया जाता है खाता आफ़र किया जाता है आफ़र के बीच में आके मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपनी कम्यूनिटी में आ गया हूँ मुझे ऐसा घर जैसा लग रहा है अगर आप किसी को अच्छा नहीं कर सकते हूँ तो किसी को हाम मत करिये मुझे बहुत है तो मुझे बहुत अच्छा लगा, I thank all of you, and I again wish a very warm, very happy birthday to the 14th Dalai Lama, May Long Linda Dalai Lama, thank you so much, jahe, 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 bharat. किसकना चाहा हमसा, हमारे महन पाती बदी जो की तरह तरह के फसल उगाते हैं, और खाद और जिसे अलू का बीच वगेर हमारा सुसाइटी से उपलात कराते हैं, तो आज इसी मैश्च का, पिछ्टे साल जो हमारे किसान, जिसने हमारे सुसाइटी को सबसे ज्यादर जो पसल ब इसके साथ ही यहां की सोसाइटी से खेती बाड़ी के लिए मिलने वाले बीजों और उसके बदले हाई प्रोड़क्शन और हाई सेल्स करने वाले किसानों के लिए, एक विशिष्ट सम्मान के तौर पे उन्हें प्राइज भी दिया गया, जो कि काफी ज्यादा एप्रिशि जैसे हमारे यहां चत्तिसगड के गाउं में, कोली और दिवाली के समय हैं, खोड़कोडी या खोड़कोडा नाम से एक गैमबल गेम खिल जाता है लगबग वैसा ही यह गेम है, जिसका नाम यहां पे जंड, जंडा मुगड है ग्यातो लियोंग, यह अगेन एक ट्रिब्यूट सौंग है, परम पावन के लिए बच्चों की तरब से यह बहुत ही इनोसेंट, बहुत ही क्यूट और बहुत ही जबरतस्त है एक चीज़ और जो मैं विटनेस करके मेंशन करना चाहता हूँ especially कि यह एक ऐसी community है, जहाँ पे लगबग हर कोई बहुत अच्छा गाता है यह मैंने opera में notice किया, बहुत अच्छा dance करता है, यह already cultural activities में हम देख रहे हैं और हर age group के लोग इसमें involved होते हैं कि हमारे हाँ पे usually ऐसा होता है कि after a certain age, जैसे 40-45 के आसपास या उसके बाद usually ऐसा होता है कि लोग stage पे जाना perform करने में थोड़ा सा shy feel करते हैं और काफी hesitate होते हैं, या बहुत comfortable महसूस नहीं करते हैं लेकिन मैंने यहाँ पे यह चीज बहुत अच्छी notice करी है और यह actually सीखने लायक भी है कि बच्चों से लेके बुज़र्ग तक लगबख हर age group के लोग बहुत ज़दा enjoy करते हैं, बहुत ज़दा celebrate करते हैं, बहुत ज़दा involved होते हैं और यह थोड़ा सा भी artificial new feel होता सब बिलकुल दिल से इन चीज़ों से ज़ड़ के करते हैं, और यह देख, और यह देख के बहुत मज़ा आता है friends तो आपको कभी भी मौका मिले तो इन चीज़ों को ज़रूर अटेंट करिए और witness कीजिए friends कि आपको पता है कि सबसे कम span of time के लिए दलाई लामा कौन थे? सबसे ज़्यादा लंबे span of time के लिए रहने वाले दलाई लामा कौन है? कि आपको पता है कि दलाई लामा का selection कैसा होता है? और क्या-क्या practical और political problems आते हैं इनको select करने में? क्यों खास होते हैं दलाई लामा? और तिबती और तिबतीयों के culture को लेकर बहुत सारी चीज़ें हम जानेंगे लेकिन इसके लिए आपको हमारा अगला एपिसोड देखना पड़ेगा जो की बहुत ही ज़्यादा अलग होने वाला है तो friends बहुत ही excitement, बहुत ही enthusiasm और बहुत ही ultimate experience के बाद हम यही पे अपना दूसरा एपिसोड समाप्त करते हैं जल्द मिलेंगे आपको अपने तीसरे और बहुत ही exciting एपिसोड के साथ पे तब तक दिखती रही है AS Explores और हमें बताइए कि आपको हमारा एपिसोड कैसा लग रहा है सभी को मेरा साधर परणाम